मैं बहुत छोटा हूँ तो दोस्तों मेरा ख्याल रखा करो। मुझे भी दीपक ने ही बनाया है और मैं भी बहुत तेजी से बोलता हूँ, वो भी कैसे। चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लास्ट तक देखना।
सो हे गाइस, तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि आपने वीडियोस में देखा है एक पहले कि AI video से कैसे कार्टून एनिमेशन या फिर बहुत सारे ऐसे एनिमेशन बना के हम यूट्यूब पर उसका अपलोड करेंगे और अपलोड करने के बाद में हमें भी लाखों रुपए या फिर हज़ारों रुपए हमें भी कमाने का मौका मिलेगा। तो दोस्तों आप एनिमेशन के थ्रू और कैसे उसे बनाया जाता है, क्या-क्या उसमें प्रोसेस लगते हैं और कौन कौन सी चीज़ें उसमें यूज़ की जाती हैं, आज इस वीडियो में मैं प्रॉपर आपको गाइड करूंगा। तो दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और स्टेप बाय स्टेप दिखाते हैं। दोस्तों वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना, अगर स्किप कर देंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा कि कैसे वीडियोज़ को बनाया जाता है कैसे नहीं।
तो दोस्तों आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको अपने Mobile के किसी भी ब्राउज़र में चले जाना है। तो चलिए मैं यहाँ पे अपने क्रोम ब्राउज़र में जाता हूँ और यहाँ पे आपको सर्च करके बताता हूँ कि कैसे आप अपना AI videos को बना सकते हैं और वो भी बहुत ही आसानी से और बहुत ही नॉर्मल तरीके से। तो दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से आना है, थ्री डॉट पे आना है और न्यू टैब ले लेना है। न्यू टैब में, में इसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको सर्च करना है लेक्सिका, यानी कि यहाँ पे आपको L E X I C A आपको सर्च करना है। जैसे सर्च करते हैं, सर्च करने के बाद आपके सामने आपका लेक्सिका का जो वेबसाइट है वो आपके सामने ओपन होके आ जाएगा। अब इसके बाद में आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर आपको लेक्सिका का वेबसाइट जो ऊपर दिख रहा है उस पर आपको क्लिक कर देना। जैसे आप उस पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है सर्च फॉर एन इमेज। तो सर्च फॉर एन इमेज पे जैसे आप क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर डालना है कार्टून। यहाँ पर चलिए हम डाल देते हैं कार्टून करेक्टर। देखिए कार्टून करेक्टर मैं डाल दिया। डालने के बाद में अब आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आपको सिंपल सा सर्च कर देना है। जैसे आप यहाँ पे सर्च करते हैं दोस्तों, तो ये बहुत आराम से मैं कर रहा हूँ, आराम से आपको करना है, बहुत ज़्यादा जल्दबाजी में नहीं करना है। अब आप कार्टू-, कार्टून करेक्टर डालने के बाद जैसे सर्च करते हैं, नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे ऐसे कार्टून करेक्टर के ऑप्शन आपके सामने देखने को मिल जाएंगे, जो कि एनिमेशन कार्टून होते हैं। अब इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर क्या करना है, चलिए मान लीजिए कि मैं, आ, इस, इस चीज़ को ले लेता हूँ, मतलब एक कार्टून करेक्टर को ले लेता हूँ। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें नॉर्मल तरीके से इसे हम क्या करते हैं, डाउनलोड कर लेते हैं। चलिए यहाँ पर हमने डाउनलोड पे क्लिक किया और इसको डाउनलोड अगेन पे क्लिक कर दिया। अब क्लिक करने के बाद में यहाँ पे हम ओपन करके देख लेते हैं, हमारा जो ये एनिमेशन है ये डाउनलोड होके आ चुका है, जो कि बहुत ही शानदार, बहुत ही अच्छे तरीके से आपके सामने आपके फ़ोन में डाउनलोड हो चुका है। अब इसके बाद में दोस्तों यहाँ से हम बैक आते हैं और बैक आने के बाद में अब क्या करना है, हमें दूसरे ऑप्शन पे जाना है। आपको क्रोम में ही रहना है या फिर किसी और ब्राउज़र में जाना है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है।
बट हम किसी और मेथड में चलते हैं, वहाँ से आप दूसरा ऑप्शन आपको बताएंगे कि कैसे आपको वो करना है। अब आपको दोस्तों फिर से न्यू टैब में आना है और न्यू टैब में आने के बाद में यहाँ पे आपको फिर से सर्च करना है। अब यहाँ पे आपको क्या सर्च करना है, तो यहाँ पे सर्च करना है डी I D A I, ठीक है। जैसे D I D A I search करेंगे आप तो आपके सामने डी I D का जो एक वेबसाइट होता है वो भी आपके सामने ओपन होके आ जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों क्या करना है, यहाँ पे सिंपल सा तरीका है। इसका भी जो वेबसाइट है वो ओपन होके जब आएगा आपके सामने तो आपको फर्स्ट वाले ऑप्शन पे ही इसको भी आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे फर्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं, क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पर आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे। स्क्रॉल डाउन करने के बाद में यहाँ पर लिखें लिखा हुआ है digital creation for human imagination. तो उसके नीचे का एक ऑप्शन है, मैं जूम करके आपको दिखा देता हूँ। चलिए यहाँ पे देखिए दोस्तों, वीडियो को स्किप मत करना, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना शुरू से लेके, तभी आपको समझ में आएगा। अब देखिए यहाँ पे क्रिएट फ्री AI video से उस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे उस पर आप क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद में दोस्तों अब आपके सामने एक पेज ओपन होगा, जो कि वो पेज ओपन होगा कि जहाँ से अब आप कार्टून एनिमेशन का जो वीडियोज़ है, मतलब जो वीडियो है वो आप बहुत ही आसान तरीक़ों से बना सकते हैं। तो चलिए हम थोड़ा सा इंतज़ार कर लेते हैं और वेट कर लेते हैं और देखते हैं कि जो पेज ओपन होगा इसके बाद में उसमें हमें क्या-क्या डिटेल्स और कैसे-कैसे डिटेल्स उसमें हमें फिल करनी होती है। तो हम थोड़ा वेट कर लेते हैं इस चीज़ को, और जैसे ये ओपन होता है हम आपके सामने यहाँ पे आपको सारी डिटेल्स आपको प्रोवाइड करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा जो ये पेज है, यानी कि जो ये बनाने का, वीडियोस बनाने का जो ये पेज है, करेक्टर है, कार्टून करेक्टर है, ये ओपन होके आ चुका है। अब ओपन होके आने के बाद में दोस्तों अब यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे क्रिएट वीडियो पे क्लिक कर देना है राइट साइड में कॉर्नर में। अब क्रिएट वीडियो पे जैसे क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद में अब आपके सामने यहाँ पर देखेंगे नीचे ऐड का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। जैसे ऐड पे क्लिक करेंगे तो जो फ़ोटोज़ हमने, जो कार्टून एनिमेशन हमने डाउनलोड किया था, अब क्या करना है, सिंपल तरीके से उसे हमें यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। अब उसे हम यहाँ पे जैसे सेलेक्ट कर लेते हैं, सेलेक्ट करने के बाद में अब यहाँ पर देखेंगे दोस्तों कि जो भी चीज़ें आपको लिखनी है, मतलब जो भी चीज़ें आपको यहाँ पर डालनी है, जैसे वो जो ये कार्टून एनिमेशन है जो बंदा ये बोल सकता है, यानी कि जो भी लिखोगे आप, जो भी लिखोगे वो चीज़ ये बंदा यहाँ पे आपका बोल सकता है। तो चलिए हम यहाँ पर देखेंगे, एक जूम करके मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर एक स्क्रिप्ट है, देखिए ये स्क्रिप्ट है। तो अब उसके नीचे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको लिखना है। जो चीज़ आप यहाँ पर लिख के क्रिएट करेंगे वही चीज़ ये बंदा यहाँ पे बोलेगा। बट उसके पहले आपको क्या करना है दोस्तों, उसके पहले तो आपको यहाँ पर आना है और यहाँ पे सेलेक्ट लैंग्वेज कर लेना है, यानी कि हिंदी लैंग्वेज में आपको बुलवाना है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आप हिंदी लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना। चलिए हम यहाँ पे अपना हिंदी लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेते हैं और इसके बाद में जो भी चीज़ें हम यहाँ पर लिखेंगे तो हिंदी इंडिया हम लिख दिए और इसके बाद में यहाँ पर हम चलिए जो भी चीज़ें हम लिखेंगे वो चीज़ यहाँ पे वो बोलेगा बंदा। तो चलिए हम स्क्रिप्ट में आ जाते हैं। और स्क्रिप्ट में आने के पर आप देख सकते हैं कि जैसे मैंने मेरा वीडियोस बन के तैयार हो चुका है। अब जैसे मैं इसे ओपन करूँगा तो ओपन करने के बाद में यहाँ पर देखेंगे आपका जो वीडियोस है वो वीडियो कुछ इस तरह से चलेगा। तो चलिए हम इसे फिर से एक बार ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद में यहाँ पर हम देखते हैं कि हमारा जो वीडियोज़ है वीडियोज़ है ये चलता है कि नहीं चलता है।
मैं एक छोटा लड़का हूँ और मुझे लोग प्यार से छोटू बुलाते हैं और मुझे दीपक ने बनाया है।
दोस्तों देखो यहाँ पे कितना अच्छा है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप भी अपने स्क्रिप्ट में जो भी लिखेंगे वही चीज़ ये लड़का बोलेगा और ये काफ़ी ज़्यादा बेस्ट लग रहा है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आए। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर लाइक सब्सक्राइब करना। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.